Hey everyone, good evening. My name is Vishwadeep and I welcome you all on Unacademy Computer Science channel and Gate Academy C S I T channel for unlimited learning. आज हम जो बात करने वाले हैं इस ब्रह्मास्त्र बैच के लेक्चर नंबर एट में, वो है IO Organization. IO Organization क्या होता है, कैसे आईओ डिवाइसेस ऑर्गेनाइज होती हैं, कैसे आईओ डिवाइसेस सीपीयू के साथ कनेक्ट होती हैं, अलग अलग टाइप के कनेक्शंस, बसेस एटसेट्रा एटसेट्रा के बारे में आज हम इस सेशन में बात करने वाले हैं। लेक्चर नंबर सेवन तक हम ऑलरेडी काफी कुछ कवर कर चुके हैं जो मैं यहां आपको बता सकता हूं। So we have already covered basics of this, then instructions, instruction के questions, addressing mode, C P U and data path, control unit, floating point representation. आज हम लेक्चर नंबर एट में ये बातें करने वाले हैं। बहुत इंटरेस्टिंग सेशन होगा, बेसिक होगा, जिसको यूज करके हम नेक्स्ट वाला टॉपिक डी एम ए और इंटरप्ट के बारे में बात करेंगे। बिफोर we start मैं अपने आप को इंट्रोड्यूस कर देता हूं उन लोगों के लिए जो मुझे नहीं जानते हैं। मेरा नाम विश्वदीप है और मैं इस चैनल पे एज अ चैनल लीड काम करता हूं और अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे एज प्लस एजुकेटर काम करता हूं। मैंने गेट मल्टीपल टाइम्स लिखा है, ये है मेरी रैंक, मास्टर्स एक्सपीरियंस, ये कंप्यूटर साइंस गेट की रैंक है सारी, ठीक है। अगर आप लोगों को ये नहीं पता है तो मैं फिर से रिपीट करके बता देता हूं कि मैंने I T का जॉब छोड़ा, well established well paid job छोड़ा। क्यों? क्योंकि मुझे ये रियलाइज हुआ कि इस कंट्री के स्टूडेंट्स को चाहिए क्वालिटी एजुकेशन। वो क्वालिटी एजुकेशन जो थी वो स्टूडेंट्स को तभी मिल सकती थी जब मुझ जैसे कुछ ऐसे लोग जो काफी कुछ पढ़ के, समझ के और अच्छा एक्सपीरियंस लेके आए हैं और वो अगर पे बैक करें उस स्टूडेंट कम्युनिटी को, तो मैंने यही डिसीजन लिया और फिर मैं आ गया इस फील्ड में जहां पे मैं आप लोगों से कनेक्टेड रहता हूं ताकि आप लोगों को वो मिल पाए जिसकी आपको रियल में नीड है, जो कि क्वालिटी एजुकेशन है। बट इसके अलावा एक और चीज थी जो मुझे लग रहा था कि आप लोगों को नहीं मिल पा रही है, वो है सही गाइडेंस। जब मैं अपनी इंजीनियरिंग में था, मुझे सबसे ज्यादा प्रॉब्लम हुई इस चीज को लेके कि मुझे नहीं पता चलता था कि आगे क्या है, फ्यूचर क्या है, मुझे क्या क्या चीजों की जरूरत पड़ेगी, मुझे क्या अभी सीखना पड़ेगा और कहां मैं जा सकता हूं यहां से, मुझे कोई अवेयरनेस नहीं थी। ये चीज मैं चाहता था कि आप लोगों को मिले, इसलिए मैं टीचिंग फील्ड में आया और मैं कोशिश करता हूं कि इस चैनल के थ्रू और अनअकैडमी प्लेटफॉर्म के थ्रू वो गाइडेंस आपको देता रहूं। अगर आप लोगों ने एक्सप्लोर नहीं किया है चैनल को तो करिए और अनअकैडमी प्लेटफॉर्म को भी एक्सप्लोर करिए। अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे फ्री अकाउंट बनाइए, स्पेशल क्लासेस देखिए हर एक एजुकेटर की, ताकि आपको वहां से भी लर्निंग मिले। बट आपको लर्निंग के अलावा और भी बहुत सारी चीजें देखने को मिलेंगी, क्विजेस, प्रैक्टिस क्वेश्चंस एटसेट्रा, जो फ्री में आप अटेम्प्ट कर सकते हैं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे। ये लिंक के थ्रू मेरी previous taken special classes आप देख सकते हैं। अगर आप लोगों ने एक भी स्पेशल क्लास नहीं देखी है अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे तो देखिए, और मेरी प्रोफाइल में जाके ना एक रैपिड फायर राउंड्स होंगे, रैपिड फायर सेशंस होंगे, वो देखिएगा जरूर। एक सेशन देख के देखिएगा, आपको मजा जरूर आएगा और आपको लगेगा कि हाँ यार ये है लर्निंग, लिटरली ये है लर्निंग, मजा तो जरूर आएगा। तो जिस जिस पर्टिकुलर गाइडेंस की मैं आप लोगों को बात कर रहा था वो गाइडेंस बहुत जरूरी है, क्योंकि आप लोगों को आज का सिर्फ एक सिनारियो दिखता है यार कि गेट रैंक निकल जाए बस, फिर सिनारियो दिखता है यार कुछ कॉलेज मिल जाए बस, कॉलेज में लगेगा अरे बस कोई जॉब लग जाए, that's it. But मुझे यहां से दिखता है आपके अगले आने वाले पांच साल दस साल में आप क्या करेंगे। आपको हर एक कदम पे इंक्लूडिंग your gate preparation, उसके बाद आपका कॉलेज एडमिशन, उसके बाद प्लेसमेंट, हर एक जगह पे किस किस चीज की कब कब कैसे जरूरत पड़ेगी वो मुझे पता है, वो मुझे समझ में आता है। तो यही चीजें हैं जो मैं आप लोगों को भी बताना चाहता हूं, आप लोगों को अवेयर कराना चाहता हूं इन चीजों को लेके, ताकि आप लोगों को एक वो ओवरऑल होलिस्टिक अवेयरनेस हो कि हाँ ऐसे मुझे अपने आगे आने वाले पांच दस पंद्रह साल को प्लान करना है और ऐसे इस पर्टिकुलर मुकाम तक पहुंचना है। अगर आप लोग चाहते हो कि मुझसे पर्सनली कनेक्टेड रहो, आप लोग चाहते हो कि मेरी पर्सनल गाइडेंस में अपनी प्रिपरेशन और अपना फ्यूचर आप प्लान करना चाहते हैं, आप आ सकते हैं अनअकैडमी प्लस या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन पे, जहां पे आपको टॉप एजुकेटर्स की क्लासेस मिलती हैं, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम मिलता है और क्विजेज मिलता है, गेट प्रिपरेशन को लेके डिजिटल नोट्स मिलते हैं, टेस्ट सीरीज मिलती है और आइकॉनिक में ये एक्स्ट्रा मिलता है जिसमें printed notes, one on one live mentorship included है। आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेंगे गेट प्रिपरेशन का जो अलग अलग ड्यूरेशन के लिए अवेलेबल है, जो भी सब्सक्रिप्शन का प्लान आपको ठीक लगता है, प्लस आइकॉनिक सिलेक्ट करो, ड्यूरेशन सिलेक्ट करो, फिर ये कोड लगा लो। इस कोड को लगाने से आपको एक तो अभी स्पेसिफिकली इसी ड्यूरेशन में इलेवन टू फोर्टीन डेट तक ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। इसके अलावा मेरा पर्सनल गाइडेंस और मेरी टीम का सपोर्ट मिलता रहेगा। अगर आप चाहते हैं कि मेरे पर्सनल गाइडेंस में आपको पढ़ना है, अपना करियर आगे प्लान करना है, जल्दी से ये कोड लगाओ, सब्सक्रिप्शन लो और आ जाओ प्लस पे। फिर हम और आप दोनों मिलके साथ में मेहनत करेंगे ताकि आपका करियर शेप कर सके उस पर्टिकुलर चीज को लेके जो आप रियल में चाहते हैं, जो आप रियल में डिजर्व करते हैं। अगर आप सिर्फ टेस्ट सीरीज का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो अनअकैडमी लाइट सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है, जहां पे टेस्ट सीरीज और प्रिंटेड नोट्स भी मिल जाएंगे आपको। ये सब्सक्रिप्शन भी आप तीन दिन के लिए, अगले चार दिनों तक टोटल और फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर तक ट्वेंटी परसेंट के डिस्काउंट के साथ में ले सकते हो। करंटली जो ब्रह्मास्त्र बैच चल रहा है वो यूट्यूब पे है, सारे कोर्सेज कवर तो हो जाएंगे, बट अगर आप उन कोर्सेज के साथ में ये सारी चीजें भी चाहते हो, सिर्फ कोर्स कवर करने से मार्क्स नहीं मिलते हैं, ये मैं पच्चीस बार बोल चुका हूं आप लोगों को। उस कोर्स को याद भी रखना पड़ेगा और उस कोर्स को लर्न करने के बाद उससे क्वेश्चन सॉल्व करने की एबिलिटी भी डेवलप करनी पड़ेगी। ये सब आप ही को करना है। तो जब आप ये सारी चीजें सीख जाओगे तो ही आपको अच्छे मार्क्स आएंगे गेट में। अगर आप चाहते हो आपके डाउट सॉल्व हो जाएं, डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम्स मिले आपको, अच्छे वाले एक्सक्लूसिव लाइव क्लासेस मिले आपको, प्रैक्टिस और स्ट्रेटेजी सेशंस मिले, स्टडी मटेरियल मिले, टेस्ट सीरीज मिले, ये सब आपको मिले, तो आप ब्रह्मास्त्र प्लस बैच ज्वाइन कर सकते हो फोर मंथ का Subscription लेके, क्योंकि स्पेशली हमने एक चार मंथ का Subscription आपके लिए अभी अभी लॉन्च किया है। ये बिफोर डिस्काउंट है, आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट इस पे मिल जाएगा। अगर आप gate ट्वेंटी फोर की तैयारी कर रहे हैं तो फोर्टीन्थ अक्टूबर से एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आप देख सकते हैं टॉप एजुकेटर्स आपको पढ़ाएंगे और आपको गाइड करते रहेंगे किस तरीके से आपको आगे के कोर्स पढ़ना है, कैसे प्रिपरेशन करनी है। अगर आप लोग नो कॉस्ट ई एम आई लेना चाहते हैं तो वो भी अवेलेबल है, जहां एक्स्ट्रा पेमेंट नहीं करनी, बट आप इंस्टॉलमेंट में पे कर सकते हैं। अगर आप में से कुछ लोगों ने या सब लोगों ने या किन्हीं ने भी हमारा स्कॉलरशिप टेस्ट लिखा था जो हमने लास्ट मंथ कंडक्ट कराया था, कॉम्बैट टेस्ट, तो अगर आपने ये कॉम्बैट टेस्ट लिखा है तो आप लोगों को एक डिस्काउंट कोड हो सकता है आया हो, वो डिस्काउंट कोड आप फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर तक ही यूज कर सकते हैं, उसके बाद वो वैलिड नहीं रहेगा। तो अगर आपके पास कोई डिस्काउंट कोड है तो आप उसे यूज कर लीजिए ताकि जल्दी से आप उसका डिस्काउंट पाएं, अदरवाइज फिर आपको डिस्काउंट नहीं मिलेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। सेशन को स्टार्ट करने के पहले आप लोगों का सिंपल सा एक क्वेश्चन जो मैं हमेशा आपसे पूछता हूं, उसका आंसर यहां आना जरूरी है। क्या आप लोग रेडी हैं आज के सेशन के लिए? तो आप अगर रेडी हैं सेशन के लिए तो हम स्टार्ट कर देंगे सेशन को। जल्दी से बताएं रेडी हैं? जल्दी से बताएं रेडी हैं? यस और नो जल्दी बता दीजिए बच्चा। अगर आप लोग रेडी हैं तो स्टार्ट करेंगे आज का सेशन। चलिए ओके ओके ओके, चलो स्टार्ट करते हैं सेशन को और बात करते हैं कि ये क्या है I O organization. Before going for the I O organization and all, हम सबसे पहले बात करेंगे इस चीज के बारे में कि पेरिफेरल डिवाइस क्या होती है। पेरिफेरल डिवाइसेस वो डिवाइसेस होती हैं जो प्रोसेसर के साथ या सी पी यू के साथ एक्सटर्नली कनेक्टेड होती हैं अपार्ट फ्रॉम Memory. Memory को छोड़कर मेमोरी को छोड़कर आप अगर कोई भी डिवाइस जो लेंगे जो सीपीयू के साथ एक्सटर्नली बाहर से कनेक्टेड है, उसे क्या कहेंगे? Peripheral device. उससे क्या फायदा है? उससे यह फायदा है कि जो भी आप चाहें सीपीयू से कनेक्ट कर सकते हैं एक्सटर्नली। बट ये डिवाइसेस को क्या कहते हैं? पेरिफेरल। सर मेमोरी को क्यों नहीं? मेमोरी भी तो अलग से कनेक्ट रहती है सीपीयू से। बट मेमोरी और पेरिफेरल डिवाइसेस में डिफरेंस होता है जो थोड़ी देर बाद मैं आपको बताऊंगा, है ना। तो मेमोरी को छोड़ के जितनी भी ऐसी डिवाइसेस है जो एक्सटर्नली कनेक्टेड है उन्हें बोलते हैं पेरिफेरल डिवाइसेस। इन शॉर्ट इन्हें इनपुट आउटपुट डिवाइसेस भी कहते हैं। दूसरा नाम है पेरिफेरल डिवाइसेस का, ठीक है। अब इन इन डिवाइसेस में एक्चुअली तीन टाइप की डिवाइसेस होती हैं। एक आता है इनपुट डिवाइसेस जो इनपुट देने के काम आती है कंप्यूटर सिस्टम को। नेम, नाम बताओ कौन कौन सी है इनपुट डिवाइसेस, जल्दी से नाम बताओ तो आप लोग जल्दी से टाइप करके बताओ कि कौन कौन सी है इनपुट डिवाइसेस जिससे आप कंप्यूटर सिस्टम को इनपुट दे सकते हो। दूसरा है आउटपुट डिवाइसेस और तीसरी है स्टोरेज डिवाइसेस। तो कुछ डिवाइसेस इनपुट देने के काम आती है लाइक कीबोर्ड, माउस और और क्या है? कीबोर्ड और माउस के अलावा और क्या है? कीबोर्ड, माउस, that's it, और कुछ भी नहीं। अरे इतनी डिवाइसेस हैं यार, आप माइक्रोफोन यूज कर सकते हो, कैमरा यूज कर सकते हो, अलग अलग टाइप के स्कैनर होते हैं, क्यूआर कोड स्कैनर होता है, बार कोड स्कैनर होता है, और भी बहुत सारे टाइप के स्कैनर्स हो सकते हैं, वो हैं। फिर आउटपुट डिवाइसेस में क्या आता है? स्क्रीन आती है जिसके थ्रू आप आउटपुट लेते हो, प्रिंटर आता है, और और क्या आता है, और क्या आता है आपके पास में स्पीकर भी तो हो सकते हैं, है ना। ये सब आउटपुट डिवाइसेस में आते हैं जिससे आप आउटपुट लेते हो सिस्टम से। फिर आती है स्टोरेज डिवाइसेस। कौन कौन सी स्टोरेज डिवाइसेस हो सकती हैं? एक्सटर्नल हार्ड डिस्क हो सकती है, इंटरनल हार्ड डिस्क भी पेरिफेरल डिवाइसेस में ही आता है। जी हाँ, आप एक्सटर्नली पेन ड्राइव लगा सकते हैं और एक्सटर्नल हार्ड डिस्क लगा सकते हैं, माइक्रो एस डी कार्ड्स लगा सकते हैं, सी डी ड्राइव्स और भी बहुत सारी टाइप की ड्राइव्स आप एक्सटर्नली कनेक्ट कर सकते हो, है ना। चलो अब बात करते हैं कि ये जो डिवाइसेस है क्या ये सीपीयू से डायरेक्टली कनेक्टेड रहती हैं? आंसर is no, नहीं, सीपीयू से डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं रहती हैं। जितनी भी आईओ या पेरिफेरल डिवाइसेस होती हैं वो डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं रहती हैं सीपीयू से। इनके बीच में लगता है एक आईओ इंटरफेस। क्या लगता है बेटा? IO interface. क्यों लगता है? क्योंकि ये एक दूसरे को पहचानने से मना कर देती है। सीपीयू और आईओ डिवाइसेस एक दूसरे को पहचानने से मना कर देते हैं अगर इंटरफेस ना लगा हो तो। क्यों ऐसा है? क्योंकि इनका सीपीयू जो है वो प्योरली इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है। ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक, इलेक्ट्रोमैकेनिकल डिवाइसेस भी हो सकती हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस भी हो सकती है। इनका मोड ऑफ ऑपरेशन इनका मोड ऑफ ऑपरेशन अलग अलग हो सकता है। तो जिस टाइप का सिग्नल सीपीयू जनरेट कर सकता है इसको समझ में आएगा या नहीं आएगा पता नहीं। ये जो सिग्नल जनरेट करेगी सीपीयू को समझ में आएगा या नहीं आएगा पता नहीं। इसके लिए हमें इंटरफेस लगाने की जरूरत पड़ती है।
ठीक है, तो अगर हम इंटरफेस लगाते हैं तो यहां पे इंटरफेस जो है वो हार्डवेयर भी होता है और सॉफ्टवेयर भी होता है। सॉफ्टवेयर इंटरफेस क्या होता है? सॉफ्टवेयर इंटरफेस वो होता है जो हम ड्राइवर के थ्रू इंस्टॉल करते हैं। जब कभी आप नया प्रिंटर लेके आओ, प्रिंटर को आप यूज करो, उसके पहले उस प्रिंटर का आपको ड्राइवर इंस्टॉल करना पड़ता है, तब जाके वो प्रिंटर सी पी यू से डिटेक्ट होता है। Is it live और रिकॉर्डेड प्रीमियर? ओ भाई साहब, लाइव ही चल रही है। तो सॉफ्टवेयर इंटरप्ट सॉफ्टवेयर इंटरप्ट बोल रहा हूं यार मैं भी, सॉफ्टवेयर इंटरफेस वो है जो आप ड्राइवर इंस्टॉल करते हो उसके थ्रू, और हार्डवेयर भी कनेक्टेड रहता है सिस्टम के अंदर इंटर इंटरफेस के नाम पे, उनके थ्रू सी पी यू और ये आईओ डिवाइसेस कनेक्ट होती है। अब आपको यहां पे समझ में आएगा कि क्यों मैंने कहा अपार्ट फ्रॉम मेमोरी, क्योंकि आपको मैंने कहा है कि जब सी पी यू मेमोरी से कनेक्ट होता है तो सर सी पी यू मेमोरी से तो डायरेक्टली कनेक्ट होता है। कहा कि नहीं कहा मैंने? कहा था ना, डायरेक्टली बसेस के थ्रू कनेक्टेड रहता है। तीन टाइप की बसेस होती है, एड्रेस बस, डेटा बस और कंट्रोल बस। यहां पे हमारे पास सी पी यू से आईओ डिवाइस डायरेक्टली कनेक्ट नहीं होती, पहले इंटरफेस होता है और उसके पीछे आईओ डिवाइसेस होती है, इसलिए मेमोरी को अलग रखा जाता है। ये तीन कंपोनेंट बेसिक होते हैं सिस्टम में, आईओ डिवाइसेस, सी पी यू और मेमोरी। सी पी यू और memory directly connected, I O devices और C P U through interface connected. अगर आपको आईओ डिवाइसेस को मेमोरी से भी कनेक्ट कराना है तो भी इंटरफेस की जरूरत लगेगी, है ना। अब यहां पे मैंने इंटरफेस के बारे में डिटेल में लिख रखा है कि इंटरफेस किस किस चीज के लिए जरूरी है। एक तो मैंने सिग्नल की बात की थी जो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। दूसरा, डेटा ट्रांसफर की रेट जो है ना आईओ और सी पी यू के बीच में, उसको भी सिंक्रोनाइज करना पड़ता है, क्योंकि सी पी यू बहुत फास्ट है, ये बहुत स्लो है, तो हमें दोनों के बीच का डेटा ट्रांसफर रेट को सिंक्रोनाइज बनाने के लिए भी ये इंटरफेस यूज होता है। Similarly data format, C P U जिस फॉर्मेट में डेटा को समझता है और ये जिस फॉर्मेट में डेटा को समझता है, अलग अलग फॉर्मेट हो सकते हैं यूज। इन दोनों का इंटरकनेक्शन या इंटरचेंज जो है वो भी आईओ कराता है, आईओ इंटरफेस कराता है। तो conversion of data formats also done by interface. कुछ ऐसे रीजन है जो यहां पे चाहिए। आप लोगों को कुछ समझ आ रहा है या नहीं आ रहा है कि बस खाली सुन रहे हो कथा के जैसे? सुनने का नहीं है, it's not story की दादी की स्टोरी है, सुनते सुनते नींद आ गई, काम खत्म, कल सवेरे फिर भूल गए। gate exam में अगर क्वेश्चन आया ना तो फिर ये याद रखना पड़ेगा सारी कहानियां, है ना। चल बात करते हैं आईओ वर्सेस मेमोरी बसेस के बारे में। मतलब क्या है? मतलब बड़ा सिंपल सा है कि अगर आईओ डिवाइसेस को भी कनेक्ट करना है सी पी यू से तो बसेस तो लगेंगी, डेटा बस लगेगी ताकि डेटा का आदान प्रदान हो, कंट्रोल बस लगेगी ताकि कंट्रोल सिग्नल जा पाए आईओ डिवाइस के पास। सी पी यू अगर हार्ड डिस्क को एक्सेस करेगा, सी पी यू अगर कैमरा को एक्सेस करेगा तो डेफिनेटली लगेगी तो सही। हाँ जी, अगर सी पी यू को कोई भी आईओ डिवाइस एक्सेस करना है तो कंट्रोल सिग्नल तो लगेगा, बिल्कुल लगेगा सर। अगर सी पी यू को मेमोरी एक्सेस करना है तो भी कंट्रोल सिग्नल लगेगा, हाँ जी। डेटा से डेटा बसेस भी लगेगी, yes. Address bus, address bus लगेगी, एड्रेस बस लगेगी या नहीं लगेगी? लगेगी ऑफ कोर्स। क्यों? मेमोरी में एड्रेस होता है ये तो हमने देखा, बट आईओ में कौन सा एड्रेस होता है? देखिए एड्रेस बस ना आईओ के लिए इसलिए जरूरी है क्योंकि सिस्टम में हम एक से ज्यादा आईओ डिवाइसेस यूज करते हैं। हम कीबोर्ड भी यूज कर सकते हैं, माउस भी यूज कर सकते हैं, स्क्रीन भी यूज करते हैं, हार्ड डिस्क भी यूज करते हैं। ये कम से कम बेसिक तो चार यूज करते ही करते हैं। अब इन चारों में से सीपीयू को हार्ड डिस्क को एक्सेस करना है तो सीपीयू कैसे सिलेक्ट करेगा कि मेरे को हार्ड डिस्क को ही कनेक्ट करना है? उसके लिए एड्रेसेस होते हैं हर एक आईओ डिवाइस के। हर एक आईओ डिवाइस का यूनिक एड्रेस होता है सिस्टम में। फिर सीपीयू उस एड्रेस को भेजता है तो चारों आईओ डिवाइसेस या जितनी भी आईओ डिवाइसेस है उनमें से एक डिवाइस सिलेक्ट होती है, अच्छा हार्ड डिस्क का काम है। ऐसे आईओ डिवाइस का भी एड्रेसिंग होता है, इसलिए आईओ डिवाइस को कनेक्ट करने के लिए एड्रेस बस का जरूरत लगता है। अभी समझ में आया कि नहीं आया इतना बात? एड्रेस बस का जरूरत क्यों लगता है? क्योंकि हर एक आईओ डिवाइस को कनेक्ट कराने के लिए हमें हर एक आईओ डिवाइस को सिलेक्ट कराने के लिए सीपीयू को एक एड्रेस भेजना पड़ता है। चलिए, तो एक सिंपल सी चीज हमें यहां समझ में आई कि आईओ डिवाइसेस के लिए भी बसेस लगी, मेमोरी के लिए भी बसेस लगी। अब क्या दोनों के लिए अलग अलग बसेस आएंगी या कॉमन रहेंगी? डेटा बस चाहिए दोनों को कनेक्ट करने के लिए सीपीयू से, एड्रेस बस भी चाहिए, कंट्रोल बस भी चाहिए। तो क्या ये सारी की सारी बसेस कॉमन होंगी, अलग अलग होंगी, कैसी होनी चाहिए ताकि सीपीयू मेमोरी और आईओ दोनों को एक्सेस कर पाए? इसके लिए हमें यहां पे इसके लिए यहां पे हमें एक चीज समझनी पड़ेगी कि तीन अलग अलग तरीके होते हैं। There are three different ways to connect I O devices with devices and memory with C P U. तीन तरीके अलग अलग होते हैं कि आईओ डिवाइसेस और मेमोरी को सीपीयू से कनेक्ट किया जाए थ्रू बसेस। मैं लिख देता हूं थ्रू बसेस। बसेस के थ्रू आईओ डिवाइसेस और मेमोरी को कनेक्ट करने के तीन तरीके होते हैं। पहला तरीका है separate buses for both. Separate buses for both का मतलब है आईओ डिवाइसेस के लिए अपनी बसेस, तीनों के तीनों, मेमोरी की अपनी तीन बस। तीन कौन सी बस होती है? सिर खुजाओ और याद करो, बताओ तीन बसेस कौन सी होती हैं? सीपीयू, जे रहा मेमोरी, This is memory. Real में मेमोरी ये येलो पता है किस लिए लाया? क्योंकि मेमोरी is actual में येलो येलो और डर्टी फेलो ही होती है, याद ही नहीं रहता कुछ भी, है ना। और ये है हमारे आईओ डिवाइसेस। अब देखो मैं जहां भी कभी आईओ डिवाइसेस ऐसे बनाऊंगा ना, आप लोग अज्यूम करोगे कि ये है इंटरफेस, इसके पीछे आईओ डिवाइसेस होंगी कहीं ना कहीं, इनके पीछे आईओ डिवाइसेस होंगी, आगे इंटरफेस ही होगा। बट अभी समझने के लिए समझ लो, आपको पता है कि इंटरफेस के थ्रू कनेक्टेड रहेंगी, तो यहां पे पहले इंटरफेस आएगा, इसके पीछे आईओ डिवाइसेस रहेंगी, है ना। तो मेमोरी के लिए तीन बस अलग, ये रही एड्रेस बस मेमोरी की, यूनिडायरेक्शनल रहती है, ये रही डेटा बस मेमोरी के लिए bidirectional, bidirectional control bus also memory की अलग। इस सीपीयू के आईओ के लिए कनेक्शन की भी तीन बसेस सेपरेट सेपरेट, ये लो तीन buses separate separate, address bus अलग, डेटा बस अलग, कंट्रोल बस अलग। बढ़िया, शानदार। अब देखो ये जो अरेंजमेंट है इसमें ना तीन बस इसकी अलग, तीन बस इसकी अलग, बट इस अरेंजमेंट का ना कोई खास यूटिलाइजेशन नहीं है। क्यों नहीं है? इसका इंप्लीमेंटेशन भी नहीं होता प्रैक्टिकली। क्यों नहीं होता? यार देखो सीपीयू तो एक ही है, एक टाइम पे एक ही प्रोग्राम रन करेगा। अब वो प्रोग्राम या तो मेमोरी को एक्सेस करने के लिए इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करेगा या आईओ के लिए। अब एक टाइम पे या तो मेमोरी एक्सेस होगी या आईओ। अगर मेमोरी एक्सेस होगी तो ये बसेस यूज हुई, अगर आईओ बस आईओ एक्सेस हुआ तो ये पैरेलली एक्सेस होगा क्या? नहीं होगा। अगर पैरेलल एक्सेस नहीं होगा मेमोरी और आईओ दोनों का, तो फिर इतनी पैरेलल बस लगाने की जरूरत क्या पड़ी? अब छह बसेस लगाई, तीन इधर तीन इधर, और सबकी सब बसेस के लिए कॉस्ट तो लगती है अलग से, बिल्कुल लगती है, तो कॉस्टली है और अननेसेसरी है। इतनी बसेस लगाने का कोई फायदा नहीं हुआ, इन इतनी बसेस लगाने का कोई फायदा ही नहीं हुआ, क्यों लगाए? बिल्कुल ना लगाओ। तो ये जो सेपरेट बसेस फॉर बोथ का सिस्टम था ये इंप्लीमेंट हुआ ही नहीं, practically not used at all, ये यूज होता ही नहीं है अभी। तो क्या करें सर, कॉमन रखो ना, कुछ बसेस को कॉमन कर दो, क्या फर्क पड़ता है? एट ए टाइम तो सीपीयू या तो एड्रेस बस यूज करेगा या डेटा बस यूज करेगा मेमोरी को एक्सेस करने के लिए या आईओ को एक्सेस करने के लिए, एक साथ दोनों को तो एक्सेस करेगा नहीं। अगर एक साथ दोनों को एक्सेस नहीं कर रहा है तो मल्टीपल इसकी अलग इसकी अलग लगाने की क्या जरूरत नहीं, क्या जरूरत नहीं है जरूरत। तो इसीलिए साइंटिस्ट ने थोड़ा और नया टाइप का कनेक्शन बनाया और बोला कि एक काम करो, एड्रेस बस और डेटा बस को कॉमन कर दो, एड्रेस बस और डेटा बस को कॉमन कर दो दोनों के बीच में कर देते हैं। जो हुक्म मालिक आपने कहा हमने माना। मेमोरी और आईओ डिवाइसेस के बीच में क्या कॉमन कर दिया? एड्रेस बस और डेटा बस कॉमन कर दी। तो ये रही एड्रेस बस जो मेमोरी के पास जाएगी, वही आईओ के पास भी जाएगी। ये रही डेटा बस, ये भी वही की वही जो मेमोरी के पास गई वो आईओ के पास भी गई। तो देखो यही बस मैं यहां से कनेक्ट होके आईओ के पास भी भेज रहा हूं, यही बस जो डेटा बस जो है वो यहां भी जा रहा है। अच्छी बात है, कनेक्शन हो गया, बढ़िया शानदार। अब क्या कंट्रोल बस का क्या अलग अलग सिग्नल, अलग अलग, सबके लिए सिग्नल अलग अलग है ना, सबके लिए सिग्नल अलग अलग। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि इसके लिए मेमोरी के लिए रीड राइट सिग्नल अलग और आईओ के लिए रीड राइट सिग्नल अलग, कंट्रोल सिग्नल्स अलग अलग बना दिए। तो बसेस है, जो कंट्रोल बस है, कंट्रोल बस के सिग्नल इसके लिए अलग जाएंगे, इसके लिए अलग जाएंगे। तो यहां पे हमारे पास दो सिग्नल आएंगे मेमोरी के लिए, ये है मेमोरी का रीड और मेमोरी का राइट। यहां पे आएगा आईओ का रीड अलग और आईओ का राइट अलग। मतलब अब हम सीपीयू से किसी को भी एक्सेस करने जाएंगे तो मेमोरी को एक्सेस करना है तो भी इसी एड्रेस बस से एड्रेस जाएगा, आईओ को एक्सेस करना है तो भी इसी एड्रेस बस से एड्रेस जाएगा। बट उस एड्रेस पे जो सीपीयू ने भेजा है, मेमोरी एक्सेस होगी या आईओ एक्सेस होगा, इसका डिसीजन लिया जाएगा सिग्नल्स के बेसिस पे। अगर सीपीयू को मेमोरी पे रीड करना है तो सीपीयू इस मेमोरी रीड सिग्नल को इनेबल करेगा, कंट्रोल सिग्नल, बाकी के सारे जीरो जीरो रहेंगे, ये वाला और ये दोनों। इससे पता चलेगा कि जो एड्रेस सीपीयू ने जनरेट किया है वो मेमोरी के लिए है और मेमोरी पे रीड हो जाएगा। अगर सीपीयू को मेमोरी पे राइट करना है तो ये वाला सिग्नल सीपीयू इनेबल कर देगा, इनेबल का मतलब वन कर देगा। उससे क्या होगा, सीपीयू को पता चलेगा, मेमोरी को पता चलेगा कि जो एड्रेस आया है वो मेरे लिए आया है और उस पर मुझे राइट ऑपरेशन करना है। फिर अगर आईओ पे ऑपरेशन करना है तो आईओ पे ऑपरेशन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, कंट्रोल सिग्नल आईओ रीड या आईओ राइट में से कोई एक सिग्नल इनेबल करना पड़ेगा। अब यहां बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं, सर आपकी कंट्रोल बस कहां है? मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि ये जो रेड कलर की लाइन बनाई है वो क्या है बाबू? का है बबुआ, ई का है, ई कंट्रोल सिग्नल ही तो है। तो एक बस को एक साथ बनाने की बजाय सिग्नल अलग अलग बना दिए, का तकलीफ है इसमें? हमें कोई तकलीफ नहीं है। तो कंट्रोल बस कॉमन नहीं है, कंट्रोल बस में अलग अलग सिग्नल है दोनों के लिए, मेमोरी के लिए अलग, आईओ के लिए अलग। ये कंट्रोल सिग्नल्स ही तो हैं, कंट्रोल बस का ही तो पार्ट है, पर अलग अलग बनाया है ना दोनों के लिए, इसके लिए अलग, इसके लिए अलग। क्यों किया ऐसा? ताकि सीपीयू एक ही डिवाइस को एक टाइम पे एक्सेस करे, या तो मेमोरी को या फिर किसी ना किसी आईओ डिवाइस को। सिंपल सी बात है।
आई बात समझ में क्या कहा मैंने? तो अगर सीपीयू जनरेट करता है एड्रेस, let's say C P U ने एड्रेस जनरेट किया, इस बस के थ्रू भेजा, एड्रेस की वैल्यू है फाइव, तो अब ये फाइव एड्रेस मेमोरी का भी हो सकता है, ये एड्रेस फाइव किसी आईओ डिवाइस का भी हो सकता है, पर दोनों में से कौन एक्सेस होगा? दोनों में से वो एक्सेस होगा जिसको कंट्रोल सिग्नल मिलेगा सीपीयू से। तो एक दो तीन चार, चार सिग्नल में से एक सिग्नल इनेबल रहेगा, कौन सा? जिसको सीपीयू चाहता है। सीपीयू एक ही सिग्नल इनेबल करेगा इन चार में से, जो भी करेगा वो ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा। अगर सीपीयू ने आईओ के लिए रीड किया तो एड्रेस फाइव वाली आईओ डिवाइस पे रीड ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा। आई बात समझ में? Is it clear? Programming with Ashish. बार बार बेटा एक ही मैसेज करने की जरूरत नहीं है, मैं आपको पहले भी कह चुका हूं कि ये हमारे गेट के सिलेबस में नहीं है और अभी हम कंसंट्रेट कर रहे हैं कि गेट का सिलेबस कंप्लीट हो जाए, बहुत ज़रूरी है। बहुत सारे सीरियस कैंडिडेट्स हैं यहाँ पे जो गेट का सिलेबस पढ़ने के लिए बैठे हुए हैं, ठीक है। अगर बाय चांस कभी मुझे मौका मिलता है कि yes I do have extra time, और अगर ऐसा लगता है कि कुछ टॉपिक्स हैं जो गेट के सिलेबस में नहीं है, वो मैं पढ़ा दूंगा, ठीक है। क्लियर हुआ? तो अच्छा, एक छोटा सा क्वेश्चन मुझे बताओ, क्वेश्चन का आंसर मुझे बताओ कि सीपीयू आईओ और मेमोरी को डिस्टिंग्विश कैसे करता है? सीपीयू आईओ और मेमोरी में अंतर कैसे पता करता है कि मुझे किसको एक्सेस करना है, मेमोरी को एक्सेस करना है या आईओ को एक्सेस करना है, उसका अंतर कैसे समझ में आएगा, है ना? उसका अंतर कैसे समझ में आएगा सीपीयू को, या कैसे करेगा सीपीयू इन दोनों के बीच में कि मुझे मेमोरी एक्सेस करनी है, आईओ एक्सेस करनी, कैसे करेगा बताओ, कैसे करेगा? उसके लिए सीपीयू ने कंट्रोल सिग्नल्स अलग अलग रखे हुए हैं। Through the control signals C P U will distinguish कि मुझे मेमोरी एक्सेस करनी है कि आईओ डिवाइसेस एक्सेस करनी है, है ना। तो मैं यहां लिख देता हूं between memory and I O using control signals. ये जो कनेक्शन का तरीका है, है ना, इस कनेक्शन के तरीके को स्पेसिफिक नाम दिया गया है, जो नाम है आइसोलेटेड आईओ और IO mapped IO और पोर्ट मैप्ड I ओ। ऐसा क्यों कहा गया है, थोड़ी देर बाद इसका अंतर समझ में आएगा, थोड़ी देर बाद इसका पूरा डिटेल समझ में आएगा, है ना। ठीक है, अभी समझिए इस चीज को कि सी पी यू एक एड्रेस जनरेट करता है, वो एड्रेस इसी बस के थ्रू मेमोरी और आईओ दोनों के पास जाएगा, उस एड्रेस पे रीड होगा या राइट होगा वो पता करेंगे सिग्नल्स के थ्रू। वो एड्रेस पे मेमोरी एक्सेस होगी या आईओ एक्सेस होगा, कोई स्पेसिफिक आईओ डिवाइस, ये भी सिग्नल के थ्रू ही डिटेक्ट होगा। तो जो भी सिग्नल इनेबल्ड है उस सिग्नल के बेसिस पे या तो मेमोरी में या आईओ में अपना अपना क्या हो जाएगा, ऑपरेशन परफॉर्म हो जाएगा, रीड या राइट। अब एक छोटा सा एक और क्वेश्चन है, क्या आईओ डिवाइसेस के अपने खुद के एड्रेसेस हैं यहां पे? मेमोरी के तो ऑफकोर्स हैं, सारी मेमोरी में सारे एड्रेसेस अपने हैं, बट क्या आईओ डिवाइसेस के भी अपने एड्रेसेस हैं? हाँ, हर एक आईओ डिवाइस का अपना खुद का एड्रेस है। एड्रेस जीरो है अपना खुद का है, वन भी अपना खुद का है, टू भी है, थ्री भी है, फोर भी है। किसी डिवाइस का एड्रेस जीरो होगा, किसी का वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, फोर होगा, बट आईओ डिवाइसेस के अपने खुद के एड्रेसेस हैं। तो यहां अगर पॉइंट लिखना चाहें तो लिख सकते हैं I O devices have their own addresses, अपने खुद के एड्रेसेस आईओ डिवाइसेस के होते हैं। कोई उधार मांग के आईओ डिवाइसेस ने अपने एड्रेस नहीं बनाए, है ना। अब यहां सुनिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग सा केस आ रहा है, तीसरा टाइप। मैंने यहां पे बताया था तीन डिफरेंट वेज हैं जब हम आईओ को और मेमोरी को सीपीयू से कनेक्ट कर सकते हैं। पहला तरीका मैंने बताया सेपरेट बसेस, फिर दूसरा तरीका मैंने बताया कि कॉमन एड्रेस और डेटा बस, तीसरा तरीका है हम तीनों बसेस को कॉमन कर देंगे। तीनों बसेस मतलब रीड राइट सिग्नल भी कॉमन, रीड राइट सिग्नल भी कॉमन। तीसरा तरीका है common address data control bus. अब ये जो तीसरा तरीका है ये क्या है, तीनों बसेस कॉमन, सीपीयू से मेमोरी तक और आईओ तक, सेम टू सेम बसेस। जो एड्रेस बस मेमोरी के पास जाएगी वही आईओ के पास भी जाएगी, जो कंट्रोल सिग्नल्स मेमोरी के पास जाएंगे वो आईओ के पास भी जाएंगे, और बसेस सारी की सारी as it is common. J ले सिग्नल भी सेपरेट नहीं है अब तो, सारे सिग्नल भी हमने एक साथ बना दिए हैं। यहां पे रीड राइट सिग्नल दो ही रहेंगे, एक रीड एक राइट। रीड सिग्नल जो मेमोरी के पास जाएगा वही आईओ के पास भी आएगा, राइट सिग्नल जो मेमोरी के पास जाएगा वो आईओ के पास भी आएगा। डेटा बस, कंट्रोल बस। अब अब क्या होगा, अब तो एड्रेस भी कॉमन है, डेटा बस भी कॉमन है, एड्रेस बस भी common, data bus, control bus भी कॉमन। मतलब रीड सिग्नल जो मेमोरी के पास जा रहा है वही आईओ के पास जा रहा है। अब कैसे अंतर पता करें? अब सीपीयू कैसे पता चलेगा, सीपीयू कैसे डिस्टिंग्विश करेगा कि मुझे मेमोरी एक्सेस करनी है आईओ? एक एड्रेस सीपीयू के पास से मेमोरी के पास गया, आईओ के पास भी गया, अब उस एड्रेस पे क्या एक्सेस होगा, कौन सा ऑपरेशन होगा, मेमोरी में होगा या आईओ के पास होगा? ये चीज जो है वो अब यहां पे हमें सीखने की जरूरत है। तो इस पर्टिकुलर केस में मेमोरी और आईओ के बीच में अंतर कैसे पता किया जाएगा, उसके लिए मैं एक छोटा सा एग्जाम्पल यहां पे ले रहा हूं। आपको ये क्या लाइन रीड करके समझ में आ रही है, क्या लिखा है यहां पे? जो लाइन लिखी है, ये लाइन जो लिखी है वो समझ में आ रही है? मेमोरी से eight cross eight bits and two I O devices D one and D two. एक मेमोरी है सिस्टम में, रैम मेन मेमोरी है जिसमें आठ एड्रेसेस हैं और हर एक एड्रेस पे आठ आठ बिट का कंटेंट आप स्टोर कर सकते हो, और दो आईओ डिवाइसेस हैं डी वन और डी टू, है ना, दो ही आईओ डिवाइसेस हैं। मेमोरी आठ एड्रेसेस हमने यहां पे लिख दिए, zero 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 one से लेके वन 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 तक के एड्रेसेस हैं, तीन बिट के एड्रेस जनरेट होगी। अब इस केस में जब हमारे पास कॉमन एड्रेस डेटा और कंट्रोल बस आ जाती है, तीनों बसेस अगर कॉमन होती है, तो आईओ और मेमोरी को अलग अलग कैसे बताया जाए, उसका ऑर्गेनाइजेशन कुछ ऐसा होता है कि यहां पे हमें आईओ डिवाइसेस को मेमोरी से भीख लेनी होती है। आईओ डिवाइस बोलता है मेमोरी को, ए बाबा मेरे पास कुछ भी नहीं है रे, अपना एड्रेस कुछ ही नहीं है, थोड़ा थोड़ा सा दे देना, ये थोड़ा सा एड्रेस देना, एक दो एड्रेस दे दे मेरे को, बस थोड़ा सा एड्रेस दे दे, एक दो एड्रेस दे दे, मेरा काम हो जाएगा बस। तो ये आईओ डिवाइस जो है ना मेमोरी से भीख मांगेगी कि तुम्हारे जितने भी एड्रेसेस हैं उनमें से थोड़े एड्रेस मेरे को दे दो, तो मेमोरी दे देगी, मेमोरी दे देगी, ठीक है। तो होता क्या है, दो डिवाइसेस अगर है तो इस मेमोरी से दो एड्रेसेस निकल के आएंगे और दो एड्रेसेस इस पर्टिकुलर डिवाइस के लिए मिल जाएंगे। तो यहां पे मैं लिखता हूं some addresses of memory are assigned for I O devices। मतलब आईओ डिवाइस जो है ना यहां पे पैरासाइट है, मेमोरी के एड्रेस पे पलने वाला है आईओ डिवाइस। तो मैं एग्जांपल लेके अज्यूम करता हूं कि आईओ डिवाइस जो डी वन है उसको असाइंड एड्रेस जो मिला वो मिला जीरो वन जीरो और डी टू को असाइंड एड्रेस मिला वन वन वन। तो जब भी कभी सीपीयू जनरेट करेगा एड्रेस, तो अब सीपीयू को पता होगा कि जब भी उसे I O device D one access करना है तो उसे एड्रेस जनरेट करना होगा जीरो वन जीरो। जब भी कभी उसे डी टू एक्सेस करनी होगी तब एड्रेस जनरेट करना पड़ेगा वन वन वन। तो अगर सीपीयू ने एड्रेस जनरेट करा जीरो जीरो जीरो, तो उस एड्रेस पे कोई आईओ डिवाइस है या नहीं पहले ये चेक किया जाएगा। क्या जीरो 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 पे आईओ डिवाइस है कनेक्टेड? नहीं, उससे असाइंड कोई एड्रेस नहीं है आईओ डिवाइस का, तो वो एड्रेस पे मेमोरी एक्सेस होगी। फिर सीपीयू अगर एड्रेस जनरेट करता है जीरो जीरो वन तो उस पे भी मेमोरी एक्सेस होगी। अगर सीपीयू ने जनरेट किया एड्रेस जीरो वन जीरो तो वो एड्रेस जो है वो किसको असाइंड है? डी वन को। तो उस एड्रेस पे कभी मेमोरी एक्सेस हो पाएगी? नहीं, इस लोकेशन पे कभी मेमोरी एक्सेस हो ही नहीं पाएगी। ये लोकेशन मेमोरी की वेस्ट हो गई, इस पे ना तो रीड हो पाएगा कभी ना राइट, क्योंकि जब भी कभी सीपीयू जनरेट करेगा एड्रेस जीरो वन जीरो तो उस पे एक आईओ डिवाइस एक्सेस होगी। कोई भी आईओ डिवाइस हो सकता है, ये हार्ड डिस्क हो। समझ में आई बात? समझ में आई बात? सिमिलरली डी टू जो है, डी टू अगर एक्सेस करना है सीपीयू को तो वो एड्रेस क्या जनरेट करेगा? One one one. तो एड्रेस अगर जनरेट करेगा वन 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 तो इस एड्रेस पे भी मेमोरी कभी एक्सेस नहीं हो पाएगी। हमेशा इस एड्रेस को जनरेट करके C P U I O device D two access करेगी। ये जो असाइनमेंट है IO Organization का काम है, हमारा कुछ नहीं है, हमको कुछ नहीं करना है इसमें, है ना। ये अजम्पशन है, जस्ट थ्योरेटिकली समझना है थ्रू एन एग्जाम्पल कि इसमें कैसे आईओ डिवाइसेस एक्सेस होती है, that's it. ये एड्रेस असाइन कैसे होंगे, क्यों होंगे, किस तरीके से होंगे, कितने एड्रेस जाएंगे, कितने नहीं जाएंगे, कौन से वाले जाएंगे, कौन से नहीं जाएंगे, हमको कोई लेना देना नहीं है इससे, क्योंकि इससे गेट का क्वेश्चन नहीं बनना। हमारा जो क्वेश्चन बनेगा वो थ्योरेटिकली अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे बन सकता है कि ये वाले अरेंजमेंट में आईओ डिवाइस एक्सेस कैसे होती है। तो आईओ डिवाइस को एक्सेस करने के लिए IO Organization या मेरा जो सिस्टम ऑर्गेनाइजेशन है, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन, वो मेमोरी के कुछ एड्रेसेस निकाल के और उनको आईओ डिवाइसेस पे असाइन कर देता है और आईओ डिवाइसेस फिर उन एड्रेस पे एक्सेस होने लगती है। तो जो एड्रेस मेमोरी से निकाल के और आईओ को मिले हैं उन एड्रेसेस पे फिर मेमोरी एक्सेस कभी नहीं हो पाएगी। तो ये मेमोरी वेस्टेज हो जाएगी हमारी, क्योंकि इस पे कभी मेमोरी एक्सेस नहीं हो पाएगी उस एड्रेस पे, उस एड्रेस पे कभी भी मेमोरी एक्सेस नहीं हो पाएगी। तो अगर यहां पे कहें कि कॉमन ही एड्रेस बस भी है, डेटा बस भी है, कंट्रोल बस भी है, रीड राइट, तो अगर रीड राइट भी सिग्नल कॉमन है तो सीपीयू कैसे पता करेगा कि मुझे मेमोरी एक्सेस करनी है आईओ? ये पता होगा अलग अलग एड्रेसेस से।
कि जो एड्रेस सीपीयू ने जनरेट किया उनमें से कुछ एड्रेसेस आईओ के हैं, कुछ मेमोरी के हैं। जो मेमोरी के हैं, अगर सीपीयू ने वो एड्रेस जनरेट किया है तो उस एड्रेस पे मेमोरी एक्सेस होगी, ये सिग्नल फिर मेमोरी के लिए ही होगा। अगर सीपीयू ने एड्रेस जनरेट किया है जो आईओ को असाइंड है तो फिर उस एड्रेस पे आईओ डिवाइस एक्सेस होगी, सिग्नल आईओ के लिए काम करेगा। तो अगर यहां पे क्वेश्चन पूछा जाए कि मेमोरी और आईओ के बीच में सीपीयू अंतर कैसे पता करता है, तो इस केस में किस तरीके से अंतर पता करता है? Through the addresses, through the addresses. तो यहां पे मैं लिख देता हूं कि between memory and I O using addresses. कुछ एड्रेस मेमोरी के पास, कुछ एड्रेस आईओ के पास। इस तरीके से दोनों के बीच में अंतर सीपीयू करता है। हम्म चलो, अब यहां पे एक बात आती है कि क्या इस आईओ का अपना एड्रेस है या इसने कहीं से उधार मांगे हैं? क्या आईओ डिवाइसेस के अपने खुद के एड्रेस होते हैं? यहां पे नहीं होते। आईओ डिवाइस के अपने एड्रेसेस नहीं है। प्रीवियसली इस पर्टिकुलर IO mapped IO में थे, आईओ के अपने एड्रेस थे, यहां पे आईओ के अपने एड्रेस नहीं है। क्यों नहीं है? ये तो मेमोरी से उधार मांग रहा है ना कि कुछ ए बाबा दे देना रे, थोड़ा थोड़ा तो दे देना रे बाबा, थोड़ा दे दे रे, दे दे रे, दे दिया। आईओ को मेमोरी ने कुछ एड्रेसेस अपनी तरफ से दिए, उसके खुद के कोई एड्रेसेस नहीं थे। तो यहां पे आप क्लियरली लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो कि I O devices do not have their own addresses. I O devices do not have own addresses. खुद के अपने एड्रेसेस आईओ डिवाइसेस के पास नहीं होते। तो फिर कहां से आते हैं? मेमोरी से आते हैं। इसीलिए यहां पे इस पर्टिकुलर कनेक्शन को बोलते हैं memory mapped I O. Sir memory पे मैप्ड आईओ क्यों कहते हैं? क्योंकि आईओ डिवाइसेस मेमोरी पे मैप्ड है, मेमोरी के एड्रेसेस पे पल रही है आईओ डिवाइसेस, ऐसा समझ सकते हो। यहां पे आईओ डिवाइसेस के खुद के एड्रेस है नहीं, वो मेमोरी के एड्रेसेस लेके और एक्सेस हो रहे हैं, इसलिए मेमोरी पे मैप्ड आईओ डिवाइसेस। यहां पे आईओ के अपने एड्रेसेस होते हैं, इसीलिए io mapped IO. जब आप इस चीज को कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन की टर्म्स में देखते हैं तो आईओ डिवाइसेस के हर एक के जो अपने एड्रेसेस होते हैं उन्हें एड्रेस बोलते हैं। बट जब यही चीज आप प्रैक्टिकली रियल लाइफ टर्म में बात करते हो ना, तो instead of calling them I O addresses उन्हें आप पोर्ट नंबर बोल देते हो।
कि किस पर्टिकुलर पोर्ट से सीपीयू से ये डिवाइस कनेक्टेड है। बताओ, आपके पास जितने भी पोर्ट होंगे सीपीयू से कनेक्शन के, वो सारी पोर्ट के थ्रू पोर्ट नंबर आती हैं। वो पोर्ट नंबर जो है उसकी वजह से इसको पोर्ट मैप्ड आईओ भी कहते हैं, io mapped IO की जगह। That's it, है ना। अब अगर बात करें कि इन दोनों में से हमारे सिस्टम में कौन सा यूज होता है, तो ये यूज होता है। हमारे कंप्यूटर सिस्टम में ये यूज होता है, ये वाला ही यूज होता है और ये हर जगह यूज होता है। इसका लॉजिक भी है, उसके पीछे हम बात करेंगे थोड़ी देर के बाद में। बट एक चीज यहां पे हमें समझनी है, वो ये है इन दोनों के बीच का डिफरेंस कि memory mapped आईओ और io mapped आईओ के बीच में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले तो memory mapped आईओ में कुछ मेमोरी वेस्ट होती है। हाँ होती तो है। क्यों होती है? क्योंकि उन एड्रेसेस पे मेमोरी एक्सेस नहीं हो पाती है जो आईओ को दे दिए गए हैं, तो सारे के सारे मेमोरी एड्रेसेस यूज नहीं हो पाए, इसलिए कुछ मेमोरी वेस्टेज गई। io mapped आईओ में ऐसा नहीं था, मेमोरी के अपने एड्रेस, आईओ के अपने एड्रेस, तो उसकी वजह से मेमोरी वेस्ट नहीं हो रही थी वहां पे। जितना मेमोरी का एड्रेस है वो पूरा पूरा यूज कर सकते हैं, इसलिए नो मेमोरी वेस्टेज, है ना। ये वाला पॉइंट जो है मैं आपको बताता हूं थोड़ी देर के बाद। पहले ये देखो, no separate address space for I O. Address space मतलब number of addresses, collection of addresses. Memory के एड्रेसेस पे ही आईओ डिवाइस कनेक्ट होती है, इसीलिए अपना खुद का एड्रेसेस नहीं होता आईओ डिवाइसेस के पास। थोड़ी देर पहले ही बताया मैंने। यहां पे आप देख सकते हैं I O have their own separate address space, बिल्कुल आईओ डिवाइस के अपने खुद के एड्रेसेस होते हैं। Collection of addresses called as address space. तो चार आईओ डिवाइसेस, चार एड्रेसेस, कलेक्शन बनाया, एड्रेस स्पेस बना, ठीक है। फिर यहां पे ये चीज जो है ये भी आपको थोड़ी देर बाद इन दोनों पॉइंट के साथ में मिलेगी। जो सेकंड, फोर्थ और फिफ्थ पॉइंट है वो मैं एक साथ अभी एक्सप्लेन करता हूं आप लोगों को, है ना। चलो अभी मुझे एक चीज बताओ, ये बताओ कि जो हम कोई भी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट करते हैं तो सीपीयू उस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कैसे करता है? इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए सीपीयू छोटे छोटे माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म करता है, है ना। किसी भी इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करने के लिए सीपीयू छोटे छोटे माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म करता है। एक माइक्रो ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए सीपीयू कंट्रोल सिग्नल जनरेट करता है, control word, collection of signal. याद आया? मैंने बताया है ये सब। अब अगर याद होगा तो ही तो याद रहेगा, नहीं तो हाँ सर ने बोला है तो समझ ही लेते। एक माइक्रो ऑपरेशन को परफॉर्म करने के लिए सीपीयू एक पूरा कंट्रोल वर्ड जनरेट करता है, which is the combination of control signals, है ना। आई बात समझ में? अब यहां देखो जरा, क्या मेमोरी को एक्सेस करने के लिए सिग्नल अलग है और आईओ को एक्सेस करने के लिए सिग्नल अलग है? क्या मेमोरी और आईओ को एक्सेस करने के लिए सिग्नल अलग अलग है? हाँ है। अगर इन दोनों को एक्सेस करने के लिए सिग्नल अलग अलग है तो अगर सीपीयू को कोई ऐसा माइक्रो ऑपरेशन परफॉर्म करना है जिसमें मेमोरी को एक्सेस करना है तो उसका कंट्रोल वर्ड अलग होगा और इसका कंट्रोल वर्ड अलग होगा। मेमोरी को एक्सेस करने के लिए जो कंट्रोल वर्ड या सिग्नल्स का कॉम्बिनेशन बनेगा वो अलग होगा क्योंकि सिग्नल अलग है इसके, और आईओ को एक्सेस करने के लिए कंट्रोल वर्ड अलग होगा क्योंकि इसके सिग्नल अलग है, ऑफ कोर्स अलग है। तो अगर कंट्रोल वर्ड अलग अलग है किसके, मेमोरी को एक्सेस करने के लिए और आईओ को एक्सेस करने के लिए, तो of course selection of collection of control word which is nothing but instruction, instruction भी अलग होगा। ऑफ कोर्स इसको एक्सेस करने के लिए अलग से इंस्ट्रक्शन बनेगा जिसमें अलग से कंट्रोल वर्ड बनेंगे, इसको एक्सेस करने के लिए अलग से इंस्ट्रक्शन बनेगा जिसके अलग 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 सिग्नल बनेंगे या कंट्रोल वर्ड बनेंगे। यस, मतलब कि अगर आपने ये लगाया जहां पे कॉमन एड्रेस बस और डेटा बस ही है, सिग्नल्स अलग हैं, तो मेमोरी को एक्सेस करने के लिए अलग से इंस्ट्रक्शन बनेंगे सीपीयू में और आईओ को एक्सेस करने के लिए अलग से सिग्नल बनेंगे, अलग से इंस्ट्रक्शन बनेंगे, अलग से इंस्ट्रक्शन बनेंगे। मतलब जब सीपीयू का आर्किटेक्चर डिजाइन होगा तब आईओ के आईओ के इंस्ट्रक्शंस अलग, इसके इंस्ट्रक्शन अलग बनेंगे। जी हां बनेंगे। एड्रेसिंग मोड भी अलग होंगे क्योंकि सिग्नल वही सेम प्रॉब्लम है, एड्रेसिंग मोड भी तो सिग्नल के थ्रू ही एक्सेस होंगे। तो अगर मेमोरी को एक्सेस करने के लिए एड्रेसिंग मोड है तो वो भी अलग होंगे, आईओ को एक्सेस करने के मोड भी अलग होंगे। जी हां अलग होंगे। बट अगर हमने यहां पे सिग्नल ही कॉमन कर दिया तो सिग्नल ही कॉमन कर दिए इस केस में, तो एक टाइप का इंस्ट्रक्शन जो मेमोरी एक्सेस कर सकता है वो आईओ भी एक्सेस कर सकता है, क्योंकि सिग्नल सेम, सिग्नल सेम तो control word same, control word same तो एड्रेसिंग मोड और इंस्ट्रक्शन भी सेम टू सेम। तो अगर आपने सिग्नल ही कॉमन कर दिए मेमोरी पे जाने वाले और आईओ पे जाने वाले, तो इस केस में जो मेमोरी पे एक्सेस करने वाले इंस्ट्रक्शन है वो सारे के सारे आईओ को एक्सेस करने के लिए भी यूज आ सकते हैं। जो मेमोरी के लिए एड्रेसिंग मोड बनाए हैं वो सारे आईओ के लिए भी यूज हो सकते हैं। यस, और यही पॉइंट लिखा हुआ है पॉइंट नंबर टू कि जितने भी मेमोरी को एक्सेस करने के इंस्ट्रक्शंस हैं वो सारे आईओ के लिए भी यूज हो सकते हैं। क्यों? क्योंकि कंट्रोल सिग्नल कॉमन हो गए। यहां पे ऐसा नहीं है, I O access instruction, memory access instructions are different different. I O को एक्सेस के लिए अलग से इंस्ट्रक्शन बनेंगे, मेमोरी को एक्सेस करने के लिए अलग से इंस्ट्रक्शन बनेंगे।
अब मुझे उम्मीद है ये पॉइंट आपको समझ में आया होगा सेकंड, और समझ में आया है तो सेशन का लाइक तो बनता है और थोड़ा सा मेरे लिए प्यार जरूरी है यार। देखो मैं सुबह से ना पांच घंटे ऑलरेडी पांच छह घंटे पढ़ा चुका हूं, है ना। उसके अलावा कम से कम आधा घंटा ओवर the call बच्चों से बात कर चुका हूं। बहुत सारे अलग अलग कॉल्स आते हैं रोज, कुछ ना कुछ कोई ना कोई स्टूडेंट मैसेज करता है, सर छोटी सी ये प्रॉब्लम है, क्या करेंगे, कैसे करेंगे, and all and all and all. तो मेरा आवाज़ आप सुन सकते हो अभी भी कि बहुत बहुत बैठा हुआ है, फिर भी फिर भी मैं इतनी मेहनत करके पढ़ाता हूं। क्यों? तुम्हारे लिए, तुम्हारे करियर के लिए। करियर बनेगा, जॉब लगेगी, पहली सैलरी का पांच परसेंट कमीशन मेरे पास आना चाहिए, तो ये मेहनत सक्सेसफुल है, ठीक है। चलो वापस आते हैं चीजों पे, समझते हैं कि सिग्नल अगर कॉमन है तो मेमोरी को एक्सेस करने का और आईओ को एक्सेस करने के इंस्ट्रक्शन सेम टू सेम। जी हाँ सर, इसीलिए मेमोरी के एक्सेस के इंस्ट्रक्शन आईओ के लिए भी काम आते हैं। और यहां पे भी यह लिखा हुआ है अलग अलग आईओ इंस्ट्रक्शन और मेमोरी एक्सेस इंस्ट्रक्शन अलग अलग होंगे। अब देखो एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं लेता हूं। एक रियल इंडियन हाउस की अगर बात करें, इंडिया इंडिया में एक्चुअली क्या होता है, इंडिया में एक्चुअली क्या होता है आपको पता है ना? इंडिया में एक्चुअल में क्या होता है, देखो मैं बताता हूं कि अगर घर में अगर घर में दो बच्चे हैं, अगर घर में दो बच्चे हैं तो दोनों बच्चों के ना प्रिविलेजेस में थोड़ा डिफरेंस आता है। रहते हैं, एक एक अज्यूम करो एक घर की छोटी सी ना रूल बुक है कि जब वो उस घर में कोई बच्चा फोर्टीन ईयर का हो जाएगा तो उसको मोबाइल फोन मिल जाएगा, जब वो बच्चा एटीन ईयर प्लस का हो जाएगा तो उसको बाइक मिल जाएगी, जो भी बाइक है, मतलब लड़का है तो बाइक मिल जाएगी, लड़की है तो स्कूटर मिल जाएगा, मतलब स्कूटी एक्टिवा जो भी आप मानो तब, एंड प्लस प्लस जो भी है। अब घर में दो बच्चे हैं, एक एटीन ईयर का एक सिक्सटीन ईयर का। अब डेफिनेटली यार एटीन ईयर वालों को तो बाइक मिल गई है, सिक्सटीन ईयर वालों को मिली नहीं है, ऑफ कोर्स नहीं मिलेगी क्योंकि उसका प्रिविलेज कम है, छोटा है इसलिए, है ना। प्रिविलेज अलग अलग है, है अलग अलग, यस यस बिल्कुल अलग है। तो इसके प्रिविलेजेस ज्यादा होंगे, इसको बाइक भी मिल गई है, प्लस इसको अलाउड है कि अपने दोस्तों के साथ ज्यादा देर तक बाहर रह सकता है, पार्टीज कर सकता है, रात की ग्यारह बजे तक भी घर आएगा चलेगा। इसको रात में आठ बजे वापस घर आना है, इससे ज्यादा देर नहीं रुक सकता। प्रिविलेजेस अलग अलग है, होता है हर किसी के घर में होता है ऐसा, है ना। <coughs> आपके साथ भी होता होगा ऐसा, नहीं? तो देखो बात यहां पे यह आती है कि जो बड़ा सिबलिंग है, है ना, I am not talking about लड़का है या लड़की है, बड़ा जो सिबलिंग है उस बड़े सिबलिंग के पास ज्यादा प्रिविलेजेस है क्योंकि जरूरत है। छोटे सिबलिंग के पास प्रिविलेजेस कम है क्योंकि जरूरत कम है।
ऐसा ही ना सिस्टम में भी होता है। मेमोरी बड़ा सिबलिंग है सिस्टम का। मेमोरी को एक्सेस करने के लिए ज्यादा टाइप के इंस्ट्रक्शन की जरूरत पड़ती है, क्योंकि मेमोरी से सीपीयू को बहुत फ्रीक्वेंटली इंस्ट्रक्शंस उठाने पड़ते हैं और डेटा भी उठाने पड़ते हैं। अब डेटा को उठाने के लिए अलग अलग एड्रेसिंग मोड भी बनाए जाते हैं, हमने पढ़े हैं direct mode, indirect mode, index mode, P C relative mode, multiple type के मोड बनाए जाते हैं। आईओ डिवाइस ना छोटा भाई है, छोटा सिबलिंग है। छोटे सिबलिंग को ना प्रिविलेज कम मिलते हैं क्योंकि जरूरत नहीं है। सेम आईओ डिवाइस के साथ होता है सिस्टम में कि वो जो आईओ डिवाइस है ना, वो आईओ डिवाइसेस के प्रिविलेजेस कम होते हैं, उसको यूजुअली सिर्फ एक टाइप से रीड या राइट ही करना होता है और कुछ भी नहीं। अलग अलग एड्रेसिंग मोड की भी जरूरत नहीं पड़ती और ना ही बहुत सारे अलग अलग इंस्ट्रक्शंस की जरूरत पड़ती है, नहीं पड़ती। तो इसीलिए प्रैक्टिकली बड़ा भाई मेमोरी, छोटा भाई आईओ करके, और जब डिजाइन होता है सिस्टम तो आईओ के इंस्ट्रक्शंस बहुत कम बनाए जाते हैं और मेमोरी के इंस्ट्रक्शन ज्यादा बनाए जाते हैं। वो इंस्ट्रक्शन जो मेमोरी एक्सेस कर सकते हैं वो ज्यादा बनाए जाते हैं। तो मेमोरी एक्सेस के इंस्ट्रक्शन ज्यादा बनाए जाते हैं और आईओ के लिए कम एक या दो या तीन टाइप के इंस्ट्रक्शन बनते हैं बस। एड्रेसिंग मोड का भी यही सीन है प्रैक्टिकल सिनारियो में, जो io mapped IO में होता है कि एड्रेसिंग मोड्स भी आईओ को एक्सेस करने के लिए एक टाइप का ही होता है बस, सिंपल वाला। मेमोरी को एक्सेस करने के लिए बहुत सारे एड्रेसिंग मोड्स बनाए जाते हैं, जो कि प्रैक्टिकल सीन है जो यहां लिखा हुआ है। बट यहां क्या आ जाता है ना, यहां पे ना दो बच्चे ट्विंस हो जाते हैं। घर के जो दो बच्चे हैं वो ट्विंस हो जाते हैं। तो अगर एक को अठारह की उम्र में बाइक मिलेगी तो दूसरे को भी अठारह की उम्र में बाइक मिलेगी, क्योंकि वो दोनों एक साथ ही बड़े हो रहे हैं। एक को चौदह की एज में अगर मोबाइल फोन मिलेगा तो दूसरे को भी चौदह की एज में मोबाइल फोन मिलेगा। क्यों? क्योंकि आपने क्या किया, छोटे सिबलिंग को ट्विन ब्रदर या ट्विन सिस्टर बना दिया, तो उसकी वजह से दोनों को बराबर प्रिविलेज मिल रहे हैं। यहां पे ऐसा ही कुछ हो रहा है। जब कंट्रोल सिग्नल कॉमन कर दिया जाएगा तो आईओ को मेमोरी के बराबर बिठा दिया जाता है। उससे होता क्या है, जितनी भी मेमोरी के प्रिविलेजेस हैं वो आईओ को मिलने लगते हैं। मेमोरी के जितने इंस्ट्रक्शन आपने बनाए वो सारे आईओ के लिए यूज हो जाएंगे। ज्यादा इंस्ट्रक्शन मेमोरी को एक्सेस करने के लिए बनाए तो आईओ के लिए भी ज्यादा बढ़ जाएंगे। अगर आपने मेमोरी को एक्सेस करने के लिए ज्यादा एड्रेसिंग मोड बनाए तो वो आईओ के लिए भी यूज होंगे, तो मेमोरी के आईओ को एक्सेस करने के लिए एड्रेसिंग मोड्स भी बढ़ जाएंगे। तो अल्टीमेटली होगा क्या, अल्टीमेटली ये होगा कि नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन ज्यादा होंगे आईओ को एक्सेस करने के memory mapped IO में, और नंबर ऑफ एड्रेसिंग मोड भी ज्यादा होंगे। क्यों? क्योंकि मेमोरी के लिए ज्यादा बनाए तो ऑटोमेटिकली आईओ के लिए भी यूज हो गए, इसलिए।
ठीक है, समझ में आई बात? तो ये डिफरेंस आपको समझ में आ गया, क्लियर है इतना? चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं सीरियल असिंक्रोनस डेटा ट्रांसफर के बारे में। Sir will you cover complete syllabus of C O A? जी हाँ बेटा, सिलेबस तो पूरा कवर कर दूंगा, बट आपका क्वेश्चन सॉल्विंग आपको देखना पड़ेगा, है ना। कल मुझे उम्मीद है आप लोगों ने कल का टॉपिक ठीक से रिवाइज कर लिया होगा। आप लोगों के डी पी पी के क्वेश्चंस रेडी हैं, क्लास खत्म होते ही मैं डी पी पी आपको आज ड्रॉप कर दूंगा और पिछले तीन सेशंस के आपको पी पी टी भी ड्रॉप कर दूंगा, है ना। वो मिलेगा आपको कम्युनिटी पे, अनअकैडमी प्लेटफॉर्म की कम्युनिटी पे मिल जाएगा, ठीक है। चलो तो डी पी पी मिल जाएगी, उसको सॉल्व कर लीजिएगा आप लोग, बड़े अच्छे क्वेश्चंस हैं। सीरियल असिंक्रोनस डेटा ट्रांसफर, पहले ना छोटी छोटी चीजों को समझते हैं, उसके बाद इस पे आएंगे कि ये है क्या। सबसे पहले बात करते हैं कि अगर आपने सी पी यू और आईओ के बीच में कम्युनिकेशन कराया और डेटा बस में एक ही लाइन है, data bus with one line, अगर एक ही लाइन है डेटा बस में तो एट ए टाइम कितनी बिट ट्रांसफर कर पाओगे? एक बिट। अगर एक ही लाइन है डेटा बस के अंदर तो एक बिट एक साथ ट्रांसफर कर पाओगे, एक के बाद एक के बाद एक ही बिट आपको ट्रांसफर करनी पड़ेगी। इस चीज को बोलते हैं सीरियल ट्रांसफर। क्या बोलते हैं? Serial transfer. Data का सीरियल ट्रांसफर होगा, one by one by bit जाएंगी। अगर डेटा बस में आपने मल्टीपल लाइंस लगा दी तो इस डेटा बस में आपके पास मल्टीपल लाइंस हैं तो मल्टीपल बिट्स एक साथ आप ट्रांसफर कर सकते हो, इसे बोलते हैं पैरेलल ट्रांसफर। इन जनरल हमारे सिस्टम में पैरेलल ट्रांसफर होता है। डेटा बस में आठ bit, sixteen bit, thirty two bit का लाइन होता है, मतलब एक साथ उतनी लाइंस होती है, एक साथ उतनी बिट आप ट्रांसफर कर सकते हो, आईओ से मेमोरी, आईओ से सीपीयू, सीपीयू से आईओ, है ना, ठीक है। तो हम बात कर रहे हैं यहां पे सीरियल ट्रांसफर की, जहां पे एक ही लाइन है डेटा बस के अंदर। अब बात करते हैं असिंक्रोनस। असिंक्रोनस का मतलब है, असिंक्रोनस का मतलब है कि जो सीपीयू है वो और आईओ डिवाइस जो है वो दोनों अलग अलग क्लॉक पे काम कर रहे हैं। इसकी क्लॉक क्लॉक जनरेटर अलग है, इसका क्लॉक जनरेटर अलग है। ऑफ कोर्स अलग होना चाहिए क्योंकि सीपीयू बहुत फास्ट है, सीपीयू क्विक क्विक काम कर सकता है, आईओ स्लो है तो आईओ स्लो स्लो काम करेगा, इसलिए इसकी क्लॉक अलग, इसकी क्लॉक अलग। क्लॉक मतलब फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑपरेशन। बट जब ये दोनों आपस में बात करेंगे तब क्या होगा? सीपीयू जितनी तेजी से डेटा को प्रोसेस करके आईओ पे भेज सकता है, क्या आईओ उसे उतनी जल्दी से रीड कर पाएगा? जितनी जल्दी सीपीयू जल्दी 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 कितना भी बोल सकता है कि आईओ आईओ उसको इंटरप्रीट करके और समझ पाएगा? नहीं समझ पाएगा। क्यों नहीं समझ पाएगा? क्योंकि आप लोग मेरी बात नहीं समझ पा रहे हो अभी इतनी जल्दी जल्दी बोलने से।
प्रोसेस नहीं होगा। मेरे को दिमाग में सब कंटेंट है, मैं अगर बोलना चाहूं तो खटाखट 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 बोल के और आपको तीन दिन में कोर्स खत्म करा सकता हूं। बट मैं चाहता हूं कि जब मैं बोलूं तो आपको समझ में भी आए, प्रोसेस भी हो आपके दिमाग में और स्टोर भी हो जाए। तो इसलिए मुझे अपनी स्पीड को स्लो करना पड़ेगा, आपकी स्पीड से सिंक करना पड़ेगा। वही यहां पे हो रहा है, वही यहां पे हो रहा है। तो क्या होगा यहां पे, सीपीयू और आईओ के बीच में अगर डेटा ट्रांसफर है, ये तो फास्ट फास्ट रन करता है, ये स्लो स्लो रन करता है। यहां पे सिंक्रोनाइजेशन प्रोवाइड करना पड़ेगा और ये सिंक्रोनाइजेशन कौन प्रोवाइड करता है, आईओ इंटरफेस। पर कैसे कैसे करता है उसका मैं आपको नमूना थोड़ी देर बाद बताता हूं कि आईओ डिवाइस से सीपीयू पे, मतलब सीपीयू से आईओ पे अगर डेटा ट्रांसफर हो रहा है तो इस इंटरफेस के पास वो डेटा आ जाएगा और उस इंटरफेस से आईओ के पास वो डेटा कैसे जाता है, slow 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 bit by bit, वो हम बात करने वाले हैं यहां पे, है ना। तो होगा क्या एग्जैक्टली, होगा ये कि जब हम serious serial asynchronous data transfer की बात करते हैं तो जो हमारा सोर्स है और डेस्टिनेशन है, डेटा को भेजने वाला सोर्स, डेस्टिनेशन जो डेटा को एक्सेप्ट करेगा, दोनों के बीच में एक सिंगल लाइन है, सिंगल लाइन है। इस लाइन पे डेटा जो जाएगा वो जाएगा कैरेक्टर बाय कैरेक्टर, एक कैरेक्टर पहले, फिर कैरेक्टर, फिर नेक्स्ट कैरेक्टर। अब नेक्स्ट कैरेक्टर, एक कैरेक्टर की बिट कितनी होंगी in general, in by default एक कैरेक्टर का जो साइज होगा वो होगा एट बिट्स। एट बिट का एक कैरेक्टर वन बाय वन जाएगा, मतलब कि पहले पहली बिट, फिर सेकंड, फिर थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, ऐसे एट बिट का पूरा कैरेक्टर जाएगा। बट जस्ट because हमें यहां पे सिंक्रोनाइजेशन प्रोवाइड करना है, इस डेस्टिनेशन को पता कराना है कि भाई साहब डेटा आ रहा है, इसको एक्सेप्ट करो। अब तो उसके लिए यहां पे एट बिट का कैरेक्टर भेजने के पहले वन या ज्यादा, एक या उससे ज्यादा स्टार्ट बिट भेजनी पड़ेगी ताकि डेस्टिनेशन को पता चले कि डेटा आ रहा है, और एक कैरेक्टर के आखिरी में एक या उससे ज्यादा स्टॉप बिट भी भेजनी पड़ेंगी ताकि डेस्टिनेशन को समझ में आए कि हाँ ये एक दूसरे से सिंक्ड है। तो एक कैरेक्टर को भेजने के लिए for sending each character start bits plus character bits plus stop bits, these many number of bits are transferred. Source से डेस्टिनेशन तक ये सारी बिट्स जाएंगी।
पर सर क्यों ये स्टार्ट बिट स्टॉप बिट क्यों भेजी आपने? इसका भी रीजन है, बताते हैं, थोड़ी देर रुको, थांबा जरा थांबा, रिलैक्स्ड, मैं बताता है। यहां पे देखो बड़ा सिंपल सा फंडा है। जब भी कभी डेटा ट्रांसफर होता है ना सिस्टम में, तो डेटा ट्रांसफर के बाद जो सबसे लास्ट में सबसे लास्ट में जो बिट भेजी जाती है ना, वो उस लाइन पे रहती है। अगर इस सोर्स ने पहले कभी भी डेस्टिनेशन पे डेटा भेजा होगा, कभी भी, चाहे एक दिन पहले या दस दिन पहले या पांच मिनट पहले, कभी भी अगर डेटा भेजा होगा तो इस लाइन पे कौन सी वाली बिट रहेगी जो सबसे लास्ट में आपने भेजी है, वो वो है start bit, sorry stop bit. सबसे लास्ट में आपने स्टॉप बिट भेजी, वो रहेगी हमेशा। मतलब अगर वो वन है तो वन यहां पे दिखता रहेगा डेस्टिनेशन को, अगर जीरो है तो वो जीरो दिखता रहेगा डेस्टिनेशन को, उसमें चेंजेस नहीं आएंगे, वो वो परसिस्ट करेगा। अब अगर सोर्स ने डेटा को भेजा और भी कोई कंटेंट, तो इस डेस्टिनेशन को कैसे पता चलेगा कि ये नया डेटा आया है या स्टॉप बिट का ही कंटेंट है? इसलिए हम सिंक्रोनाइजेशन के लिए स्टार्ट और स्टॉप बिट अलग अलग यूज करते हैं। अलग अलग यूज करते हैं मतलब आप अगर स्टार्ट बिट जीरो लोगे तो स्टॉप को वन ले लो, अगर स्टार्ट बिट को वन ले रहे हो तो स्टॉप को जीरो ले लो। मैंने अभी एग्जाम्पल में देखा, एग्जाम्पल में लिया कि मैं अज्यूम कर रहा हूं, I am assuming, देखो ये फिक्स नहीं हो, फिर से बता रहा हूं, कान खोल के दिमाग खोल के सुन लो, ये फिक्स नहीं है, कांस्टेंट नहीं है कि स्टार्ट जीरो और स्टॉप वन ही होगा। मैंने जस्ट फॉर एग्जाम्पल ले लिया, मैंने एग्जाम्पल में लिया है कि ये स्टार्ट बिट मेरी है जीरो और स्टॉप है वन। फॉर एग्जाम्पल मेरी स्टार्ट बिट जो है वो है जीरो और स्टॉप बिट जो है वो है वन। क्या होगा, जब कभी डेटा ट्रांसफर हो चुका होगा तो इस लाइन पे क्या होगा, इस लाइन पे होगा वन, पहले जीरो, फिर आठ बिट का कैरेक्टर, फिर वन, फिर जीरो, आठ बिट का कैरेक्टर, फिर वन, हमेशा ऐसा ही होगा, है ना। अब अगर स्टॉप बिट वन आ गई तो सबसे लास्ट में जो बिट भेजी इस लाइन पे रहेगी, बिल्कुल रहेगी। अब अगर इस लाइन पे रहेगी तो सबसे लास्ट में जो बिट भेजी है वो क्या रहेगी, वन रहेगी। तो जब कोई डेटा ट्रांसफर नहीं हो रहा होगा तो इस लाइन पे क्या रहेगा, वन। ये डेस्टिनेशन ना इस लाइन को ऑब्जर्व करता रहेगा, इस पे क्या आ रहा है वन, इस पे क्या आ रहा है वन, इस पे क्या आ रहा है वन। जब तक इसको वन मिलता रहेगा डेस्टिनेशन को पता चलेगा कोई डेटा नहीं आ रहा अपने पास, कोई डेटा नहीं आ रहा। क्यों? क्योंकि जब भी कभी डेटा आएगा तो सबसे पहले क्या आएगा, start bit which is zero, different than the start bit, different than the stop bit. Stop bit और स्टार्ट बिट दोनों अलग अलग होनी जरूरी है, तभी तो डिटेक्ट कर पाएगा डेस्टिनेशन कि हाँ भैया पहले तो वन था, ये लाइन पे बहुत देर तक one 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 मिलता रहा, फिर उसके बाद अभी आ गया जीरो।
जैसे ही ये वन के बाद में जीरो आया, मतलब इस डेस्टिनेशन को पता चल गया, ओहो डेटा आने वाला है, वो डेटा आने वाला है, तो ये डेस्टिनेशन जो है वो अलर्ट हो गया। डेस्टिनेशन अलर्ट हो गया कि अब स्टेटस चेंज हुआ वन से लेके जीरो, तो अब हमें क्या करना है, अब डेटा आने वाला है, डेटा आने वाला है, ओके, तो डेस्टिनेशन अलर्ट हो गया। इसके बाद में आठ बिट आ जाएंगी, जो भी है बिट्स में वो आ जाएंगी। आठ बिट का इसको कैरेक्टर मिल गया। अब देखो सिस्टम की तो डिजाइन है, हम ऑर्गेनाइजेशन पढ़ रहे हैं, तो अब ऑर्गेनाइजेशन में ये डिजाइन होगा, डेस्टिनेशन को पहले से पता होगा कि जैसे ही मेरे पास में आठ बिट का कैरेक्टर आएगा उसके बाद एक बिट वन भी आएगी, ये क्या हो जाएगी, स्टॉप बिट। तो मुझे इसको अपने डेटा में इंक्लूड नहीं करना है। आठ बिट का डेटा मैंने ले लिया ले लिया, उसको एक्सेप्ट कर लिया, एक कैरेक्टर मिल गया। उसके बाद एक बिट का स्टॉप बिट भी आएगा, जी हाँ स्टॉप बिट आएगा, बस उसे मेरे को क्या करना है, उसको छोड़ना है। फिर से अगर देखेंगे क्या और कैरेक्टर भेज रहा है क्या सोर्स, अगर और कैरेक्टर भेजेगा तो पहले जीरो भेजेगा, ये होगी हमारी स्टार्ट बिट, ताकि सिस्टम को, डेस्टिनेशन को पता चल पाए कि हाँ भैया हमारे पास आने वाला है, क्या आने वाला है, एक नया कैरेक्टर और आने वाला है। तो ये स्टार्ट और स्टॉप बिट को यूज करके और क्या होगा यहां पे दोनों को यूज करके और सिंक्रोनाइजेशन मिल जाएगा कि सोर्स जब डेटा भेज रहा है तब इस डेस्टिनेशन को पता चले कि हाँ डेटा अब आएगा और उसको करेक्ट डेटा मिल भी जाए। जब करेक्ट डेटा मिल जाएगा तो वो एक्सेप्ट करता रहेगा। हर एक आठ बिट के कैरेक्टर के पहले स्टार्ट बिट और बाद में स्टॉप बिट। आप उल्टा भी कर सकते हो, स्टार्ट बिट को वन और स्टॉप बिट को जीरो बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक से ज्यादा भी यूज कर सकते हो, बट मुझे नहीं लगता कि अच्छा फायदा है उसमें। अब सिंपल सी बात है यार, अगर एक बिट में काम हो रहा है तो ज्यादा बिट फालतू की क्यों भेजना। अगर एक बिट में काम होता है कि एक स्टार्ट बिट और एक स्टॉप बिट में काम हो जाएगा तो ज्यादा बिट्स क्यों भेजना, मत भेजो ना, क्यों भेजना, मत भेजो, काम हो जाएगा आपका, है ना। क्वेश्चन में आ सकता है बट प्रैक्टिकली तो हम कोशिश करेंगे कि एक एक बिट में ही काम हो जाए स्टार्ट और स्टॉप, ताकि कम से कम एक्स्ट्रा बिट्स भेजने से काम हो जाए, है ना। चलो अब एक छोटा सा क्वेश्चन मैं पूछता हूं यहां से। क्वेश्चन के पहले ये चीज मैं लिख के लाया हूं, जब कोई भी डेटा ट्रांसफर नहीं है तो वन स्टेट में रहेगा स्टॉप बिट पे। अगर जैसे ही जीरो डिटेक्ट हुआ डेस्टिनेशन पे तो उसका मतलब है कि ट्रांसमिशन अब स्टार्ट हो चुका है। Character bits will follow the start bit, start bit के बाद में कैरेक्टर बिट्स आएंगी, और लास्ट बिट कैरेक्टर की के बाद में होगी वन, ताकि वो डेस्टिनेशन को समझ में आए। डेस्टिनेशन को समझ में आ जाएगा कि हाँ भैया अब डेटा हमारा पूरा हो चुका है, ठीक है। फिर नया कैरेक्टर आएगा तो फिर से जीरो आ जाएगा एंड एटसेट्रा चलता रहेगा। अच्छा, एक क्वेश्चन मैं पूछता हूं इसी केस में कि आपको एक कैरेक्टर को भेजने के लिए टोटल कितनी बिट ट्रांसमिट करनी पड़ेगी यहां से? To send one character from source to destination how many bits are transmitted, बताओगे आप कितनी बिट ट्रांसमिट करनी पड़ेगी? टेन, दस बिट। कितनी बिट? दस बिट। स्टार्ट और स्टॉप एक एक और आठ बिट का कैरेक्टर। अच्छा, एक छोटा सा और क्वेश्चन है कि मैंने सोर्स से लेके डेस्टिनेशन पे जो लाइन लगाई है, ये लाइन ना एक सेकंड में एक सेकंड में आठ सौ बिट्स ट्रांसमिट कर देती है। एक सेकंड में आठ सौ बिट्स ट्रांसमिट कर देती है, आठ सौ बिट्स ट्रांसमिट कर देती है। तो बताओ कितने कैरेक्टर एक्चुअल में सोर्स से डेस्टिनेशन तक पहुंच पाएंगे एक सेकंड में? एक सेकंड में आठ सौ बिट्स का ट्रांसमिशन हो पाएगा यहां से यहां तक। आठ सौ बिट्स इन वन सेकेंड आप यहां से यहां तक ट्रांसमिट कर सकते हो। तो बताओ कितने नंबर ऑफ कैरेक्टर इस एग्जाम्पल के लिए आप यहां से यहां तक भेज पाओगे? क्या आप हंड्रेड कैरेक्टर भेज पाओगे? नहीं, आप सिर्फ अस्सी कैरेक्टर भेज पाओगे, क्योंकि एक कैरेक्टर के लिए आपको टोटल दस बिट भेजनी पड़ रही है। कितनी? दस बिट। तो एक कैरेक्टर के लिए दस बिट्स, आठ सौ बिट्स के लिए मैं आप सिर्फ अस्सी कैरेक्टर्स पर सेकेंड ही यहां से यहां तक ट्रांसमिट कर पाओगे, है ना? समझ में आई बात? आठ सौ बिट्स में अस्सी कैरेक्टर्स आप सेंड कर पाओगे। अब यहां पे ना एक क्वेश्चन आता है जो किसी ने अभी थोड़ी देर पहले पूछा भी था कि सर अगर हमारे पास एट बिट में कुछ भी डेटा आ गया तो इस डेस्टिनेशन को कैसे पता चलेगा कि ये स्टॉप बिट है कि स्टार्ट बिट है कि डेटा है कि क्या है? देखो, नंबर ऑफ बिट्स फिक्स होंगी। इस कैरेक्टर में आठ बिट है, ये फिक्स होगा। इस डेस्टिनेशन को पता होगा कि पहले स्टॉप बिट आएगी, उसकी कितनी देर के बाद मेरे पास नेक्स्ट बिट आएगी, उसकी कितनी देर के बाद नेक्स्ट बिट आएगी, तो उतनी उतनी देर के बाद में वो अगली बिट को ऑब्जर्व करता रहेगा और एक्सेप्ट करता रहेगा। जैसे ही आठ बिट का कैरेक्टर आ गया स्टार्ट बिट के बाद, तो फिर वो अगली बिट को डिस्कार्ड कर देगा। तो ये क्या है ना, टाइमिंग फिक्स रहता है कि कितनी कितनी देर के बाद में नई नई बिट यहां पे पहुंचेगी, उसकी फिक्स टाइमिंग है। डेस्टिनेशन उतनी उतनी देर के बाद एक एक बिट एक्सेप्ट करता जाएगा, इसलिए पता चल जाएगा कि अच्छा आठ बिट आने वाली, एक एक करके आठ आठ बिट ले लूं, उसके बाद में स्टॉप बिट आ जाएगी, काम खत्म, है ना। चलो अब क्वेश्चन सॉल्व करो। ये है आपके सामने क्वेश्चन, देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करो जरा।
स्टॉप बिट्स पे भी लिमिट रहता होगा ना सर, क्या मतलब है इसका? स्टॉप बिट पे लिमिट का मतलब क्या समझते हो? लिमिट का मतलब कितनी बिट्स रहेंगी? अब देखो यार, हम तो चाहते हैं कि एक एक बिट में ही काम हो जाए, बट एक से ज्यादा लगाएंगे तो वो ऑर्गेनाइजेशन का डिसीजन है ना। अगर ऑर्गेनाइजेशन का डिसीजन है तो एक सिंपल सी बात है, वो डिसीजन हो जाएगा कि एक बिट या दो बिट या तीन बिट स्टॉप बिट लगाएंगे, वो हो जाएगा, काम खत्म। तो डेस्टिनेशन को उसके बारे में पता तो होगा। एट बिट कैरेक्टर कितने आप ट्रांसमिट कर सकते हो एक सीरियल कम्युनिकेशन लिंक के थ्रू, जिसमें की स्पीड है आपकी seventy two hundred bits per second की। अब इस पर्टिकुलर मोड में आपने एक स्टार्ट बिट, आठ डेटा बिट क्योंकि कैरेक्टर है, दो स्टॉप बिट और एक पैरिटी बिट भी सेंड करनी है। पैरिटी क्या होती है अभी आप इग्नोर करो कि कुछ तो होता है। तो आपको एक कैरेक्टर को ट्रांसमिट करने के लिए कितनी नंबर ऑफ बिट्स ट्रांसमिट करनी पड़ेंगी? एक तो स्टार्ट बिट है, एट डेटा बिट्स है, टू स्टॉप बिट्स है और एक पैरिटी बिट है। टोटल ट्वेल्व बिट्स आपको ट्रांसमिट करना पड़ेगी। बारह बिट भेजने पे एक कैरेक्टर भेजने को मिलेगा। तो बारह बारह बिट के कितने कैरेक्टर आप भेज सकते हो एक सेकेंड में? अगर एक बार में आप सेवेंटी टू हंड्रेड बिट्स ही भेज पाओगे एक सेकेंड के अंदर, तो seventy two hundred divided by twelve, six hundred characters per second की आपकी ये कैरेक्टर पर सेकेंड की ट्रांसमिशन रेट आपको मिलेगी, है ना। ठीक है, आगे बढ़ते, क्वेश्चन अगला देखते हैं। बहत्तर सौ बाइट पर सेकेंड होता तो मल्टीप्लाई बाय एट हो जाता, आठ छह अड़तालीस सौ आ जाता आंसर। बिट्स को बाइट, बाइट को बिट में कन्वर्ट करके और सेम तरीके से सॉल्व करते, स्पीड को बिट्स पर सेकेंड में कन्वर्ट करो और सॉल्व कर लो। Eight bit character are transmitted using parity synchronous mode of transmission, this this this. What is the efficiency of the transmission line? अब एफिशिएंसी क्या है? देखो, इस पर्टिकुलर लाइन पे हम ना ऐसा समझते हैं कि एक बिट भेजेंगे, फिर दूसरी, फिर तीसरी, फिर चौथी। अज्यूम करो कि इस लाइन में आप टेन बिट भेज सकते हो एक सेकंड के अंदर। एक सेकंड में यहां से यहां तक टेन बिट्स ट्रांसमिट हो सकती है। बट क्या वो टेन बिट्स सारी की सारी डेटा वाली होंगी या कुछ एक्स्ट्रा भी होंगी? एक्स्ट्रा भी होंगी। एक स्टार्ट एक स्टॉप के साथ में आठ बिट कैरेक्टर की आपकी काम की बिट आठ ही गई, दो एक्स्ट्रा गई। कितनी बिट एक्स्ट्रा गई? दो। तो एक सेकंड में आप जितना डेटा यहां से यहां ट्रांसमिट कर सकते हो टेन बिट का, उन टेन बिट्स में एफिशिएंसी के साथ अगर आप बात करो या प्रोडक्टिव डेटा की बात करो जो सिर्फ डेटा डेटा है, तो कितना गया? सिर्फ आठ बिट गई। तो आठ बिट कितने में से? टेन बिट्स में से। तो हम बोलेंगे अस्सी परसेंट ही एफिशिएंसी है इस लाइन की। ट्वेंटी परसेंट टाइम तो आप ऐसी बिट्स भेज रहे हो जो डेटा की है ही नहीं, दूसरे पर्पज से भेज रहे हो। तो efficiency of that line will be what? Data bits divided by total bits for one character. क्या हो जाएगी यहां पे एफिशिएंसी की अगर बात करें तो वो हो जाएगा data bits for one character divided by total bits transmitted per character. क्या आ जाएगा? डेटा बिट्स एट है डिवाइडेड बाय टोटल बिट्स कितनी है, one start bit, one eight data bits, one stop bit. तो क्या आ जाएगा? Eight divide by ten point eight, या फिर इसको एटी परसेंट भी आप लिख सकते हैं। एटी परसेंट की एफिशिएंसी आ जाएगी लाइन की। ठीक है, चलिए बहुत अच्छी बात है, एटी परसेंट एफिशिएंसी आ गई। तो एफिशिएंसी ऑफ लाइन पूछे तो आप ये लगा देना, है ना। चलो, तो आज का सेशन हो गया खत्म। कल हम बात करेंगे इंटरप्ट और डी एम ए के बारे में। इंटरेस्टिंग होगा सेशन और बहुत क्विकली हम दोनों को फिनिश करेंगे। तो एक टॉपिक आता है जिसका नाम है मोड्स ऑफ ट्रांसफर। तीन टाइप के मोड्स होते हैं, program, programmed I O, interrupt I O, D M A. ये तीनों कल डिस्कस करेंगे एक एक करके, और उसके बाद अगले सेशन में डिस्कस होगा मेमोरी ऑर्गेनाइजेशन, है ना। तो आईओ में एक और एक और टॉपिक हमारा एक ही लेसन और रहेगा जिसमें हम ये बात कर लेंगे, है ना। चलिए, अभी आपके पास कुछ इंफॉर्मेशन है, सुनते जाइए। अगर आप लोगों ने स्कॉलरशिप टेस्ट लिखा था और इसका आपको अगर डिस्काउंट कोड मिला है तो यूज कर लीजिएगा, क्योंकि वो डिस्काउंट कोड अब सिर्फ और सिर्फ फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर तक ही वैलिड है। अगर आपको कोई स्कॉलरशिप कोड नहीं मिला है तो आप ये वाला कोड लगाओ वीदीप टेन, और अनअकैडमी प्लस आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन ले लो, जहां पे आपको मेरे पर्सनल गाइडेंस में पढ़ने का मौका मिलेगा, पूरी टीम के साथ कनेक्ट होने का मौका मिलेगा और ऑर्गेनाइज्ड लर्निंग मिलेगी। कोई भी सब्सक्रिप्शन है यूजुअली जो आप कोड लगा के लेते हो तो आपको सिर्फ टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है, बट अभी ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट ऑफ चल रहा है और ये ऑफर जो है वो फोर्टीन्थ ऑफ अक्टूबर तक ही अवेलेबल रहेगा। अगर आप चाहते हो कि अपनी प्रिपरेशन को लास्ट मोमेंट बूस्ट दें, अगर आप चाहते हो कि आखिरी में वो चीजें जो छोटी छोटी कमी रह गई हैं उनको ठीक से पूरा करें और जितना टाइम हम हमारे पास है उसे बेस्ट यूटिलाइज करें, उसके साथ बेस्ट रैंक लेके आए, तो आप लोग ऑर्गेनाइज्ड लर्निंग की तरफ जा सकते हैं, जहां पे आपको हर टाइम पे हर चीज बहुत बहुत सिस्टमेटिक तरीके से मिलेगी, ताकि आपकी लर्निंग और आपकी जो प्रोसेस है वो ऊपर तक पहुंच पाए। बहुत सारी छोटी छोटी गैप्स हैं आपकी प्रिपरेशन में रह गई है, ये गैप्स बहुत बड़ा गैप बना देंगी जब आप एग्जाम लिखने जाओगे, तब आपको रियलाइज तब होगा जब आप टेस्ट सीरीज लिखोगे। तो अगर उन छोटी छोटी गैप्स को आप फुलफिल करना चाहते हो, फिल करके, और कहीं भी कमी नहीं रखना चाहते हो, तो आप गाइडेड प्रोग्राम के थ्रू अपनी लास्ट मोमेंट प्रिपरेशन को पूरा कर सकते हो। अगर आपका टारगेट gate चौबीस का भी है और चौबीस पच्चीस का है, तो आप लॉन्गर ड्यूरेशन का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो ताकि आप ज्यादा टाइम तक सही प्रिपरेशन कर पाओ। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा। आप इसे लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा अपने सारे फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को, और मिलते हैं आपसे अगले सेशन में कल। तब तक अपना ख्याल रखिएगा और कीप लर्निंग हैप्पीली। अगर आप लोगों को अपनी प्रिपरेशन से रिलेटेड कोई डाउट है, क्वेरी है, क्वेश्चन है, एट थर्टी पी एम आज एक स्पेशल क्लास ले रहा हूं अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पे, फ्री है, एक्सेसिबल है आप सब लोगों के लिए। आ जाओ उस क्लास में, आप लोग बात कर सकते हो मुझसे। Thank you so much for joining. See you in the next session. Bye bye.